राम मंदिर बीजेपी बनवाई है।
सत्तर साल से फैसला नहीं आया था राम मंदिर का।
नरेंद्र मोदी जैसे स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी राहुल गांधी मुझे नहीं लगता कि वो है और ना ही वो बन सकते हैं। क्योंकि फ़िलहाल जो पीएम पोजीशन पे है ना वो वही पीएम बनने लायक है और कोई नहीं है।
जी। कौन?
नरेंद्र मोदी जी।
नरेंद्र मोदी जी। नरेंद्र मोदी जी में ऐसा क्या खासियत है, ऐसा क्या क्वालिटी है कि सभी लोगों के मन में, दिलों में, दिमागों में मोदी मोदी छाए हुए हैं?
आप जैसे देखेंगे जब से नरेंद्र मोदी जी आए हैं तब से लॉट ऑफ डेवलपमेंट हुआ है, बहुत सारे चेंजेस हुए हैं जो हमने पिछले कई सालों में नहीं देखे थे। जैसे कि आप देखोगे इनोवेशंस बहुत हुआ है हमारा इसरो, उसके बाद हमारी टेक्नोलॉजी पे बहुत काम हुआ है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई हैं जो पहले नहीं हो रही थी, बहुत स्लो लेवल पे हो रही थी और वो मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी जी की वजह से हुई है। और आने वाले टाइम में अगर वो आते हैं नेक्स्ट ईयर तो ऑब्वियसली और भी बहुत कुछ हमें देखने को मिलेगा जो हम नहीं देख रहे हैं। सो,
अच्छा, मोदी के सामने कोई ऐसा ऑपोजिशन में कोई लीडर है जो मोदी जी को टक्कर देगा?
बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
कैसे?
मेरे नज़रिए में बिल्कुल नहीं है मोदी जी को टक्कर देने वाला भी कोई है ही नहीं इंडिया में।
महिला सुरक्षा को लेकर बात करें मैम तो 2014 के बाद से जब से प्राइम मिनिस्टर बने मोदी, महिलाओं को लेकर क्या है, क्या सुरक्षित है महिला पहले से या फिर स्थिति वैसा ही है?
पहले से काफ़ी सुधार हुआ है, ऑब्वियसली स्थिति एकदम सही नहीं हुई है लेकिन काफ़ी हद तक सुधार हुआ है और उम्मीद है कि आने वाले टाइम में और भी बहुत सारी चीज़ें सही होंगी।
जैसे कि उन्होंने थ्री थ्री तीन तलाक पे काम किया और महिलाओं के लिए ये स्पेशली तो ही नोज दी रूट वो रूट कॉज क्या है वो रूट पे काम करते हैं ठीक है?
हम्म तीन तलाक।
क्योंकि आप ऊंचाई पे बैठ के नीचे क्या हो रहा है वो दूर से दिखाई नहीं देगा आपको भी ना अपने हाथ गंदे करने पड़ते हैं। तो ही नोज दी रूट कि कहाँ पे प्रॉब्लम है और किस पे काम करना है। जैसे आपकी नोटों पे देखा जाए तो डिमोनेटाइजेशन किया उन्होंने नोटबंदी की और उसका फ़र्क भी पड़ा। तो ये सब चीज़ें जो स्टेप उन्होंने लिए जो कि बाकी लोग नहीं ले सकते थे वो उन्होंने लिए। So that is why we prefer the Narendra Modi till now because अभी तक उन ऐसा कोई कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिटर है नहीं।
तो कब तक आप लोग मोदी जी को चाह रहे हैं, कब तक मोदी जी रहेंगे?
नेक्स्ट टाइम तो मोदी जी ही आएंगे, ये हंड्रेड परसेंट है। हाँ, अब हो सकता है आने वाले टाइम में कोई एक और अच्छा कॉम्पिटिटर आए और जनता को लगे कि हाँ ये कुछ नया कर सकते हैं, then will see कि क्या हो सकता है।
राहुल गांधी भी जनता से जुड़ रहे हैं, कारपेंटर से मिल रहे हैं, कूली बन रहे हैं, खेतों में जाकर धान बो रहे हैं, अब तो जनता से कनेक्ट हो रहे हैं वो।
जुड़ने, मिलने और काम करने में डिफरेंस है। हाँ। वो नरेंद्र मोदी जी ने दिखाया है कि जुड़ने से कुछ नहीं होगा, काम करने से कुछ होगा।
अच्छा, राहुल गांधी पर विश्वास क्यों नहीं है, मोदी पर इतना भरोसा क्यों?
क्योंकि पहले हमने इतना भरोसा किया था ना कांग्रेस पे, काफ़ी सालों तक हमने भरोसा किया था और वो चीज़ नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी, जितना टाइम जनता ने जितना प्यार उनको दिया कांग्रेस को, उतना प्यार मुझे लगता है अभी मोदी जी को नहीं मिल रहा जितना हमने उनको पहले दिया था। तो ऑब्वियसली मोदी जी के कॉम्पिटिटर में अभी वो बिल्कुल नहीं आता।
पक्ष का गठबंधन है जिसे बोल रहा महागठबंधन, उन लोगों का कहना है कि मोदी राज में महंगाई बढ़ा है, बेरोजगारी दर बढ़ी है। आप लोगों को क्या लग रहा है? आप खुद यूथ हैं, आपको क्या दिखाई पड़ रहा है?
अगर आप कंपेयर करोगे अदर कंट्रीज से तो वहाँ पर भी बढ़ी है और यहाँ पर भी बढ़ रही है और कंटिन्यूसली ये बढ़ती जाएगी, इसको रोक तो कोई भी गवर्नमेंट नहीं पाएगी। द थिंग इज़ कि आप उस पर डेवलपमेंट कितना कर रहे हैं। तो अगर आप देखोगे राज हमारे जितने भी राष्ट्रीय राजमार्ग हैं उन पर काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट हुआ है और जो इकोनॉमी है वो भी बहुत अच्छी बढ़ रही है। अब हम चाइना के बाद थर्ड इकोनॉमी हाईएस्ट इकोनॉमी पे आए हैं। सो आने वाले टाइम और भी अच्छा होगा क्योंकि अभी मोदी के कंपैरिजन पे कोई है नहीं।
दो हज़ार चौबीस में मैं चाहता हूं कि फिर से पुनः हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने, क्योंकि जब से नरेंद्र मोदी जी आए हैं हर तरफ डेवलपमेंट हो रहा है, चाहे वो कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक हर तरफ डेवलपमेंट ही डेवलपमेंट है। और आप देख रहे हैं कि जिस तरीके से योगी जी भी काम कर रहे हैं, ठीक है, और योगी जी फिर से दोबारा सत्ता में आए हैं। और जिस तरीके से देखा जाए कि भाजपा सरकार पूरे विश्व में अपना परचम लहरा रही है, और जैसे कि जी ट्वेंटी के समिट आप देख रहे हैं पूरे देश में हुआ है, इवन झारखंड में भी हुआ था, मुंबई में हुआ था, दिल्ली में जाके समापन हुआ था। तो आप देख रहे हैं कि पहले क्या होता था कि हमारे जो नेता होते थे दूसरे की तरफ, देशों की तरफ देखते थे मदद के लिए, लेकिन आज के आज के डेट में पूरे देश हमारे तरफ आश्रित है। कोई भी चीज़ हो, चाहे कोरोना हो, चाहे किसी तरीके का समर्थन हो, हमारा देश की तरफ हर कोई आश्रित है। तो
ठीक है, ताहिर भाई ने भी बताया कि हम राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनाएंगे, हम बदलाव चाह रहे हैं, परिवर्तन चाह रहे हैं। आप क्या कहिएगा इस पर?
देखिए, डेवलपमेंट जितना अभी कांग्रेस की सरकार में हुई थी उससे दोगुना डेवलपमेंट मोदी जी की सरकार, डबल इंजन की सरकार ने करके दिखाया है। और अब देख रहे हैं कि जिस तरीके से मोदी जी की सरकार मतलब लगभग नौ सालों में जो काम करके दिया है, मेरे को नहीं लगता है कांग्रेस की सरकार लगभग सत्तर सालों में काम करके दी होगी।
राम मंदिर बीजेपी बनवाई है, बीजेपी बनवाई है। नहीं, सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया।
सत्तर साल से फैसला नहीं आया था राम मंदिर का, पहले से नहीं आया कभी, इसी सरकार में आया।
तो मतलब इनके इन, इनकी सरकार में आ गया तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर दबाव बना दिया। आप कहिए, आप कहिए।
नहीं, मुद्दा इन्होंने रखे थे सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है।
कांग्रेस सरकार में राशन दो दो तीन तीन महीना नहीं मिलता था, अब दो दो बार ली लिया जनता।
नहीं भाई साहब, कांग्रेस कांग्रेस योजना राशन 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 सुनिए, हाँ।
अरे कैसी बात कर रहे हो आप? और सुनो, अरे सुनो, मेरी सुनो, राशन छोड़ो, यूपी में पेट का पानी हिल जाता था धच्ची से, अब रोड देखिए जाके, रोड देखिए, सात बजे के बाद घर में से निकलता था आदमी।
नहीं सुनिए, राशन राशन जो है, मेरी बात सुनिए चाचा।
अच्छा।
मोदी को कोई रोक नहीं रहा है चौबीस में, ये बता दिया।